उत्तर प्रदेश सरकार की जल संगरक्षन को लेकर वे जल बचाओ को लेकर जो कारेशेली है उसकी बाद की आज बागपत में देखने को मिली है जिसमें सजल बागपत अभियान के तहत एक भव्यकारी करम रखा गया जिसमें जस्वंत सिंग सैनी जिला परभारी राज्य मंत भी पहुचे और मेरट मंडल आयुक्त भी पहुची वहीं लोगों को जागरुक करते हुए डियम राजकमल यादव ने जल के बारे में पूरी जानकारी दी है और नहरों और नदियों के बारे में भी संपून बाते बताई है वहीं जस्वंत सिंग सैनी ने भी अपने जल के परती जो आस्ता है और जल को कितनी महतूता वो फिलाल दे रहे हैं उसके बारे में बताया है जिसको लेकर देखे हमारी ये खास रिपोर्ट विश्वर्ष मेडम के आशिवास से उनकी नदेशन में अब जो इत्तिस अभी नाले और सभी हमारे ऐसे पुरानी जो खास है यह जो फाले हैं जो हिंड़न अधी में उनको सफाही करके पानी ले जाने लाइक द्रस्ता बनाने का परयास कर रहे हैं उसी किनम में आप ती ग सब्सक्राइब करेंगे जब तक नाले को पिलाना बट्टावाडे नाला में मिलानी देंगी तब तक यह काम चलता रहे हैं आज ही कि देन हम लोग करेंगे लेबल लगए 16 क्लिमिटर हमारा काम आज स्ट्रेच में होगा और बागी का 6 क्लिमिटर कुछ काम हो चुका है नदी में कितने तक वाला हो जाए लिए तो मैं बस आप लोगों से इतना ही कहना की मेरम ने एक बहुत अच्छा विजन हम लों के सामने रख रहे है और हमारा स्वाग है कि शुवाद हमारे जिन पर और आपको बहुत हुआ है वहां तक हम इसी ही पहुँच नहीं पाए कु पनी ही इस पीजरी से अब शेयरा इंड आपना कारियोजना बनाया है् तौन इंडर्यार्णिया बलब सपाइब पानी रह गजयर्व मेंक बार्साथ ह tęग इन उसमें पानी रह गगए पानी प्र्साद कम थागर तरीं तो यह थां सपानी होता है बट यहां के लोग जब मिलते हैं हमसे जैसे लोकली कोई जत्रत निदी आते हैं या गाओं के लोग आते हैं अगर उनसे हम चर्चा करते हैं कि हिंदर नदी कैसा पहले हम ऐसी अगर बाचित करते हैं लोग बताते हैं यहां फानी इतना रहता था पहले नहाते थे पानी पीते वैसे जब बोलते हैं तो हमें भी बहुत इच्छा हुआ कि इस नदी को साफ कर देना चाहिए और पुराने स्थिति वही माने मुक्मंत्री जी का निक्देश है कि पुराने जैसे स्थिति उसको लोटाएं कि नदिया बहुत इंपोर्टन है आप लोगों को पता है गन्ना का विक बीना फासल भी नहीं हूंप तो हम लोगों का बहुत बड़ा निकाल सकते हैं साफ 9 निकाली रहे हैं जमीन से ब्लाइबस पर दूसरा प्रदूशिक पानी अगर अंदर जाएगा जमीन के अंदर फिर अगेन आपका नुकसान होगा तुकि स्वास्त भी खराब होगा फिर आपका फसल में भी कई प्रॉब्लम आएगा तो हम लोगों ने सोचा सफाई हो जाएगा तो बरसात में नदी अपने अब साफ सुत्रा होना चाहिए एंड सेकेंडली इंकी केती बढ़ गया है किसका जमीन कहां खतम हो रहा है कई किसानों को पता भी नहीं रहता तो दूसरे जहां पर नाली है दीरे-दीरे बंद हो जाता है क्योंकि सिल्टिंग हो जाता है तो उसमें खेती कर लेते हैं तो वो सब सब्सक्राइब करने का कॉंप्लीट करने का कर दी घर से किसी बच्छे ने बुलाया तो घर चले के गंटा गंटा दर समर्शुल चल दा पानी पहरा है ति विजिली की का नुक्सान जिली का मीटर लेकर तो दिक्षत और हम इस बात को देखते लिए कि यह नुक्सान हो रहा है यह हमारा अपना नुक्सान है तो सब लोग कि जन सहयोग से काम हुआ है कि लोगों ने सहयोग दिया है और बहुत बड़े उप्तारगा काम किया और सब्सक्राइश को काम ने देखते वे अपनी बात को विराम करता हूं हम सब लोग स्कूने के काम में लगें